अब दोस्तों नमस्कार मैं लोकेश्ता हूँ दोस्तों हाल के दिनों में सेयर मार्केट से सम्मन्धित एक गंभीर मामला सामने आया है दोस्तों आजकल कई सारे ऐसे फ्रॉड व्यक्ति आ गये हैं मार्केट में जो ज्यादा मुनाफे का जहासा देकर लोगों से ठगी कर रहे हैं अभी दो दिन पहले का यह न्यूस है और यह न्यूस पेपर में भी आया हुआ है जिसमें कई ऐसे पीडित व्यक्ति हैं जो रिटायर्ड करमचारी हैं जो की गौर्मेंट में अच्छे बड़े खासे पोश्ट से रिटायर हुए हैं लेकिन फिर भी वह इस जहाशे में आजा रहे हैं और अपना बरसो का जमा किया हुआ पुझी इस स्कैं में फस कर अपना पुरा पुझी गवा दे रहे हैं आप चित्र में देख सकते हैं इसलिए दोस्तों आपसे यह सला है कभी भी share market में ज्यादा मुनाफ़े के जहासे में मत आएं कोई भी share में invest करने से पहले उसके fundamental को अच्छे तरह से चेक करें और अपने risk के हिसाब से ही उसमें पैसा लगाएं सिर्फ उतना ही पैसा लगाएं जिसपे आप कम से कम आठ से दस साल आप hold कर सकते हो क्योंकि share market आपको ज्यादा मुनाफ़ा तभी दे सकता है जब आप long term के लिए आप hold करते हो दोस्तों share बजार में निवेश करने से पहले ये जरूरी सा उधानी जो आपको रखना चाहिए पहला कोई भी व्यक्ति यदि आपसे बातचीत के बाद अगर आपको कोई link भेशता है तो कभी भी ऐसे कोई link पर click मत कीजिए क्योंकि यहाँ एक परजी एप हो सकता है दूसरा किसी भी ब्रोकर को अपना ID या पासवार्ट कभी share ना करें तीसरा अपने ट्रेडिंग या डिमेट एकाउंट में पैसा खुद जमा करें कभी किसी ब्रोकर को अपना blank check ना दें चौथा फोन पर निवेश ना करें किसी भी stock में invest करने से पहले company के सभी background को जरूर चेक करें जैसे company क्या करती है कौन सा product बनाती है कितने देशों में supply करती है company का total sales turnover क्या है उसका profit margin कितना है company के पास खुद का promoter holding कितना है उसमें कितने FII और DII का पैसा लगा हुआ है इसके बाद भी बहुत सारे ऐसे financial ratios हैं जो आपको देखना चाहिए दोस्तों यह सारे information ऐसे हैं जो हर company अपने website पर upload करती है यदि आप समय निकालकर हर दिन आदे घंटे इस पर research करते हैं तो आने वाले समय में दोस्तों आपके पास बहुत सारे ऐसे stock होंगे जिसमें आप निवेश करके बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं दोस्तों कई share ऐसे होते हैं जिनको हर कोई जानता है या उनके service को use कर रहा होता है लेकिन फिर भी हमें उस company का नाम पता नहीं होता है ऐसा ही एक share आज मैं लेके आया हूँ आपकी सामने उसका नाम है Jubilant Foodworks Limited भारत की सबसे बड़ी खाध्य सेवा company है और Jubilant भरतिया सम्हू का एक हिस्सा है 1995 में इस्थापित company के पास भारत, स्रिलंका, बांगलादेश और नेपाल में Domino's Pizza ब्रांड को विक्सित करने और संचालित करने के लिए Domino's Pizza Inc. Services Master franchise का अधिकार है इसका करन्ट सेर प्राइस है दोस्तो 470 रुपीज दोस्तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्स्वाइब जरूर कीजिएगा धन्यवाद मिलते हैं बहुत जल्दी नए वीडियो में